नमस्ते दोस्तों, आज मैं तुम्हें एक मज़ेदार कहानी सुनाने वाली हूँ. इस कहानी से तुम्हें एक अच्छी सीख लोगे, चलो शुरू करते हैं. बहुत साल पहले, एक छोटे से गाव में रामू नाम का एक अच्छा लड़का रहता था. रामू बहुत इमानदार और महनती था. एक दिन वो गाव की नदी के पास गया. उसे पानी में कुछ चमकता हुआ दिखा. वो एक सुनहरी मचली थी. रामू ने मचली को पकड़ लिया और खुशी से देखने लगा. मगर मचली ने रामू से कहा, मुझे जाने दो, मैं तुम्हारी एक ख्वाहिश पूरी कर दूँगी. रामू ने थोड़ा सोचा और बोला, ठीक है, मुझे एक बड़ा सा सुन्दर बगीचा चाहिए, जहां मैं और मेरे दोस्त खेल सके. मचली ने अपनी पूँच हिलाई और बोली, जैसी तुम्हारी विश, रामू ने मचली को पानी में छोड़ दिया और घर चला गया. अगले दिन रामू और उसके दोस्तों ने देखा कि उनके गाव में एक खूपसूरत बगीचा बन लिया है. बच्चे बहुत खुश हुए और मचली को धन्यवाद दिया. अब रामू और उसके दोस्त हर दिन उस बगीचे में खेलते और मस्ती करते. इस कहानी से हम लेसंते हैं कि ओनिस्टी और मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है. तो दोस्तों, तुम्हें ये कहानी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो.